हेलो एवरीवन, तो आज हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर फोर, और आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा Fermat analysis for biomaterial. Okay, तो आज मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको Fermat analysis for biomaterial. Okay, देखिए Fermat Analysis क्या होता है। Fermat Analysis हमें बायोमटेरियल के अंदर जो एलिमेंट्स हैं, सपोज करते हैं कि जो बायोमटेरियल है वो तीन कंपोनेंट से बना हुआ है, ए, बी और सी। ए जो है उसके अंदर सल्फर का प्रेजेंस है और जो बी बना हुआ है उसके अंदर कुछ एल्यूमिनियम है, ओके, और जो इस, ये सी जो है वो है सोडियम। ओके, सी जो है वो है सोडियम। अब मुझे अगर फाइंड आउट करना है कि percentage of sodium in biomaterial, तो मुझे कौन सा एनालिसिस को यूज़ करना है? उस केस में मुझको एनालिसिस यूज़ करना है Fermat analysis. Okay, Fermat analysis. तो मैं अभी स्टार्ट कर रहा हूँ Fermat Analysis, और Fermat Analysis को एनालाइज करने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा फाई ऑफ एन। तो प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको यूलर का जो एक्सपेंशन बताया था, यूलर एक्सपेंशन और यूलर को सॉल्व कैसे करते हैं, तो मैं आपको एक बार दोबारा से ब्रीफ कर देता हूँ। तो Euler phi of n, Euler of n क्या होगा? ओके, इसको देखते हैं। यूलर ऑफ एन, अगर एन एक प्राइम नंबर है उस केस में फाई ऑफ एन होगा एन माइनस वन। ओके, मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ क्योंकि यहाँ पे हम यूलर का यूज़ करने वाले हैं। फाई ऑफ एन क्या होगा? एन माइनस वन, अगर एन जो है प्राइम नंबर है। ओके, अगर एन क्या है? प्राइम नंबर है। अगर phi of n comma m है तो उसको लिख सकते हैं phi of n into phi of m. Okay, in case अगर जो ये जो वैल्यू है वो प्राइम नंबर नहीं है, ओके, तो उस केस में हम ऐसे लिख सकते हैं। सपोज करो फाई ऑफ थर्टीन है, थर्टीन क्या है? प्राइम नंबर है, which can be written as thirteen minus twelve. अगर फाई ऑफ हंड्रेड है, हंड्रेड क्या है? प्राइम नंबर नहीं है, तो उस केस में हंड्रेड के फैक्टर्स बना लेते हैं, two, fifty, two, twenty five, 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 five और वन। तो ये हो जाता है phi of hundred is equals to phi of This is two and two, two power two into, मैं नेक्स्ट पेज ले लेता हूँ। ओके, फाइव ऑफ टू, हमारे पास था hundred, two fifty, two twenty five, five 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 and one, मेरे पास ये था। तो ये मेरा था two power two into five power two. Okay, अब हमें फर्दर हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। आप प्रीवियस वीडियो को एक बार रेफ़र कर सकते हैं, लेक्चर नंबर थ्री, जिसमें मैंने ये डिटेल में एक्सप्लेन कर रखा है। ओके, तो आइए अब हम देख लेते हैं कि किस तरह से हम फॉर्मेट को एनालिसिस को यूज़ करके और परसेंटेज को कैलकुलेट करेंगे। ओके, तो देखिए सबसे पहले फाई ऑफ एन, यहाँ पे यूलर का कोई भी पार्ट नहीं यूज़ होगा, सिर्फ फॉर्मेट का यूज़ होगा। तो आप ये मत सोचिए कि आपने पीछे रेफर कर रखा है या नहीं कर रखा। Phi of n, okay, phi of n आपको गिवन है five one two three one two, जो कि मैट्रिसेस है टू क्रॉस थ्री। मेरी नंबर ऑफ रोज हैं टू, नंबर ऑफ कॉलम है थ्री। ओके, तो अगर फाई ऑफ एन का जो डायमेंशन है वो टू क्रॉस थ्री है, ओके, फाई ऑफ एन का अगर जो डायमेंशन है वो टू क्रॉस थ्री है, इसका मतलब ये होता है कि जो आपका बायोमटेरियल जो आपने यूज़ किया है, ओके, बायोमटेरियल मैट्रिसेस जो आपने लिखा हुआ है यहाँ पे, उसके अंदर मेटल की कॉम्पोजिशन ज़्यादा है। ओके, मैं आपको बताता हूँ किस तरह से ज़्यादा है। देखिए पिछले एग्जाम्पल में हमने देखा कि मैट्रिसेस था टू क्रॉस थ्री का। अगर रो और कॉलम, कॉलम क्या है थ्री और रो क्या है टू, इफ कॉलम वैल्यू, अगर कॉलम की जो वैल्यू है ग्रेटर देन होती है रो से, तो वो होता है मेटल का जो कॉन्सेंट्रेशन है बायोमटेरियल में वो एक्सेस में है। Correct, first observation. Second, suppose कीजिए मेरा फाई ऑफ एन जो है यहाँ पे वो है five one two four three one two four, इस केस में टू क्रॉस फोर, इस केस में कॉलम का वैल्यू क्या है ग्रेटर है रो से, तो इसका मतलब मेटल क्या है एक्सेस में है। ओके, थर्ड देखते हैं, ये भी मैं आपको सिर्फ एक इलस्ट्रेशन दिखा रहा हूँ, ये यूज़ करेंगे हम न्यूमेरिकल्स में। ओके, अब देखते हैं one two one and one, three and seven, तो डायमेंशन हो गया three cross two, three rows ये कॉलम। ओके, तो इस केस में नॉन मेटल का जो नॉन मेटल जो है वो एक्सेस में है। तो हमने यहाँ से ये ऑब्जर्वेशन मिला पिछले प्रॉब्लम से कि रो अगर कॉलम अगर ग्रेटर है रो से तो उस केस में मेटल का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, अगर रो का ज़्यादा है तो उस केस में नॉन मेटल का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ज़्यादा है। ओके, सपोज करते हैं मेरे पास एक बायोमटेरियल है। ओके, मेरे पास एक बायोमटेरियल है जिसके अंदर ए और बी है, ठीक है। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। देखिए, मैंने प्रीवियस एग्जांपल में लिया है कि ये हो गया ए, ये हो गया बी। ओके, ये वाला बायोमटेरियल मैंने आपको बताया है, ये एक बायोमटेरियल है जिसका नेम है एक्स और उसके अंदर फर्दर दो एलिमेंट्स हैं, एक्स के अंदर दो एलिमेंट्स हैं A and B. Okay, A and B. अब हमें मैट्रिसेस दे रखा है X phi, sorry, okay fine, phi this of X दे रखा है और एक्स जो है वो एन के बराबर है, जो कि है one two three four five six, which is three cross two. अब इसके अंदर रो वैल्यू है थ्री, कॉलम वैल्यू है two. It means, it means इसका मतलब क्या हुआ कि ये इसके अंदर नॉन मेटल जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। अब इसको नोट कर लीजिए, मैं इसको रब कर रहा हूँ। ओके, तो इसका मतलब ये है कि जो इसमें नॉन मेटल का जो कंपोनेंट है वो क्या है, ज़्यादा है। प्रीवियस क्वेश्चन में मेरे को ए और बी दे रखा था, करेक्ट, ए और बी दे रखा था। अब ए और बी जब भी गिवन होगा, सपोज ए और बी, अब ये सी दे दिया यहाँ पे, तो वो हमेशा इक्वली में गिवन होता है। ओके, बायोमटेरियल में हमेशा हर चीज़ इक्वली में गिवन होती है अगर स्पेसिफाई ना हो। अब इस केस में स्पेसिफाई नहीं है तो मैं तीनों को इक्वल लूँगा, लेकिन प्रीवियस क्वेश्चन में मुझे गिवन था ए, बी और सी, करेक्ट। सॉरी, लास्ट में सिर्फ ए और बी स्पेसिफाई था, ए और बी स्पेसिफाई था, करेक्ट। अब इसमें देखें सिर्फ ए है और बी है, और लास्ट वाले में हमने फाइंड आउट किया क्या है, नॉन मेटल है एक्सेस में। तो ये मेरी होगी observation number one, observation number one, correct, observation number one. इसका मतलब फिफ्टी परसेंट से एक्सेस में जो है वो है नॉन मेटल, ठीक है, नॉन मेटल। अब मैं क्या करूँगा, कितने एलिमेंट्स दे रखे हैं, ए एंड बी, दो दे रखे हैं, ठीक है, दो दे रखे हैं। और अब आपको क्या करना है, हंड्रेड कितने दे रखे हैं आपको, ए एंड बी, तो दो हैं, सो ये हो गया फिफ्टी। तो एक का जो परसेंटेज हुआ वो हुआ फिफ्टी, और वेरी बहुत ज़्यादा ऑब्वियस भी है, और बहुत ज़्यादा ऑब्वियस भी है। क्यों ऑब्वियस है? ये ए, ये बी, ये है 50, ये है 50। अब हमने ऑब्जर्वेशन निकाला था ए और बी प्लस प्लस क्या था? Non metal, correct. Non metal क्या था? प्लस में था। इसका मतलब ए और बी दोनों के दोनों ही क्या हैं? नॉन मेटल है, correct. Correct, is that concept clear? तो आपको ये ध्यान रखना है कि ए और बी दोनों के दोनों क्या हैं? नॉन मेटल हैं, ठीक है। अब वो आपको ऑप्शंस देगा, अब वो आपको ऑप्शंस देगा, ठीक है। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ये गेट के पॉइंट ऑफ व्यू से है, ओके ओके। अब वो आपको ऑप्शन देगा, आंसर नॉन मेटल है, लेकिन वो आपको किस तरह से ऑप्शन देगा? वो देगा A metal, B metal, okay, A and B non metals, A metal, B non metal, A non metal, B metal. तो ऑप्शन कौन सा ठीक होएगा? सेकंड वन, ओके। तो मेरा इस केस में सेकंड ऑप्शन जो होगा, both are non metals, both are non metals, okay. तो हमें इस तरह से फाइंड आउट करना है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, देखिए आपको और क्लियर होगा अच्छे से। देखिए अब मैं क्या करता हूँ, मेरे को एक मैट्रिक्स दे रखा है एक्स जो गिवन है 5 1 2 1 3 1 4 2 3, ओके। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है कि ये biomaterial identification, okay, identify the biomaterial. क्या फाइंड आउट करना है? आइडेंटिफाई करना है the type of biomaterial, okay. अब मुझे यहाँ पे फाइंड आउट करना है टाइप ऑफ बायोमटेरियल, ठीक है। तो मैं सबसे पहले क्या देखते हैं, डायमेंशंस, ओके। सबसे पहले देखते हैं डायमेंशन। तो यहाँ पे जो मेरी डायमेंशन है वो है थ्री क्रॉस थ्री। यहाँ से देखिए, अगर मेरी कॉलम ज़्यादा होती थी तो मैं क्या देता था, मेटल है। अगर मेरी रो ज़्यादा होती थी तो मैं क्या देता था, नॉन मेटल है, करेक्ट। लेकिन इस केस में क्या गिवन है, इस केस में क्या गिवन है हमारे को, इस केस में गिवन है three cross three. It means जो आर रो है वो किसके बराबर है, कॉलम के बराबर है, ओके। रो जो है वो है कॉलम के बराबर है। तो अब हमें फाइंड आउट करना है क्या इसमें मेटल ज़्यादा है या इसमें नॉन मेटल ज़्यादा है, करेक्ट। मुझे फाइंड आउट करना है क्या इसमें नॉन मेटल ज़्यादा है या फिर मेटल ज़्यादा है। तो कैसे करेंगे, अब गिवन क्या है हमको, गिवन है मुझे यहाँ पे थ्री क्रॉस थ्री, ठीक है। अब हम देखेंगे अपना मैट्रिसेस। देखिए मैट्रिसेस मैंने लिया था, ओके मैं दोबारा लिख देता हूँ यहाँ पे Five one two three one seven four zero three. Okay, सबसे पहले अगर हम मैट्रिसेस को देखें तो क्या करेंगे, फाइंड आउट कर लेंगे सम। क्या कर लेंगे, फाइंड आउट कर लेंगे sum. Five six seven and eight seven eight nine ten eleven three and four और थ्री सेवन। ओके, फिर से दोबारा से एक बार सम कर देंगे। Eighteen, sorry eleven and eight nineteen twenty six, इसका सम क्या आ गया ट्वेंटी सिक्स, करेक्ट। ठीक है, इसका सम क्या आ गया ट्वेंटी सिक्स। अब ट्वेंटी सिक्स का फर्दर सम कैसे करेंगे, टू प्लस सिक्स, जब तक नंबर सिंगल डिजिट नहीं आ जाता। अब ये मेरे पास क्या आ गया, सिंगल डिजिट आ गया नंबर, तो नंबर क्या है मेरा यहाँ पे एट, नंबर क्या है मेरा यहाँ पे एट। अब मैं क्या करता हूँ, देखिए नंबर एट है, ओके, नंबर क्या है एट है। अगर नंबर फाइव से ग्रेटर है तो वो है नॉन मेटल, और अगर फाइव से नंबर बिलो है तो वो क्या है मेटल, करेक्ट, फाइन, अंडरस्टूड। तो इसमें फाइव से ग्रेटर है नंबर, तो ये कौन सा एग्जाम्पल हो गया मेरा नॉन मेटल का। ठीक है, तो आपको जोन से ऑप्शन मर्जी दिए हो, आप क्या कह सकते हैं, जो बायोमटेरियल एक्स था वो क्या है नॉन मेटल, फाइन। तो हमने तीन ऑब्जर्वेशन देखी है इंपॉर्टेंट बायोमटेरियल में, तीन ऑब्जर्वेशन हमने सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो देखी हैं वो कौन-कौन सी हैं। अगर रो ग्रेटर है कॉलम से, कॉलम ग्रेटर है रो से, या फिर रो इक्वल है कॉलम से। ओके, अगर रो इक्वल है कॉलम से तो उस केस में क्या करेंगे, सम करेंगे of all columns. Okay, sum करेंगे ऑफ ऑल कॉलम्स, सम कर देंगे कॉलम्स का C one C two C three one one one, फिर फाइंड आउट करेंगे जो मैंने आपको पीछे एक्सप्लेन किया। ओके, आई होप ये क्लियर होगा, ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। मैं अभी कुछ एक, अ, तीन प्रॉब्लम्स ले रहा हूँ जिससे कि आपको अच्छे से क्लियर होगा। एक बायोमटेरियल है एक्स, उसकी जो मैट्रिसेस प्रॉपर्टीज़ हैं वो हैं three one four two five seven three eight and nine. Okay, अब इसकी डायमेंशन दोबारा से क्या होगी, थ्री क्रॉस थ्री। तो ये तो या तो हो सकता है मेटल या तो हो सकता है ये नॉन मेटल, करेक्ट, या तो हो सकता है मेटल या फिर हो सकता है नॉन मेटल। तो थ्री प्लस टू, अब क्या करेंगे, सबका सम कर देंगे इसका। Three and two five, five and three eight, five and one six, six and eight fourteen, nine ten sixteen, sixteen and four twenty.
फाइन। ध्यान रखिए इसको ऐसे सम करना है, जब एक वैल्यू आएगी उसकी इंडिविजुअल करनी है। Okay, 20, 30, 38, 38, 39, 40, 41, 42, value is 42। 4 plus 2 करना है अब। ओके, 6, जो कि क्या है, नॉन मेटल। तो एक्स जो बायोमटेरियल था वो उसकी, उसके अंदर किसकी कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, नॉन मेटल की। Fine, understood. Okay, second question देखते हैं। 5137, इसमें डायमेंशन देखते हैं। इसमें डायमेंशन है अगेन 2 क्रॉस 2, तो 5 and 1 6, 7 and 3 10। Okay, 6 plus 10 is 16, 1 plus 6 is 7, answer is non metal. फिर से क्या है ये, नॉन मेटल है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ए ये हो गया एक्स, सॉरी एक मैं मटेरियल ले रहा हूँ। ओके, क्वेश्चन कैसे आएगा, biomaterial, material X has the matrices, has the matrices x is equal to 1 and 2. Find out, find out the concentration, out the concentration of, concentration of biomaterial. Okay, ये मैं आपको एक्सरसाइज के लिए दे रहा हूँ, या आप इसको ट्राई कीजिए और देखते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो आप इसमें से पहले आइडेंटिफाई करिए कि ये नॉन मेटल है या फिर मेटल है, उसके बाद हम फर्मेट का यूज़ करके इसकी कॉन्सेंट्रेशन को फाइंड आउट करेंगे। Okay, so thank you for this class. तो हम शुरू करेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you.